विवाह से पहले संबंध क्या वाकई सदियों से चली आ रही है या फिर आजकल के युवाओं का अलग सोच है? विवाह से पहले संभोग संभोग करना जरूरी और उससे होने वाले बदलाव को कैसे देखा जाता है, आइए जानते हैं। विवाह से पहले संबंध बनाने की व्यवस्था का शास्त्रों में कहीं उल्लेख नहीं मिलता है, इसलिए यह शास्त्र सम्मत नहीं है। शास्त्रों में चार महापाप बताए गए हैं: नशा करना, जुआ खेलना, मांस खाना और पराई स्त्री के साथ संभोग करना। अपनी पत्नी के अलावा किसी और स्त्री को पराई स्त्री कहा जाता है और जब तक किसी व्यक्ति की किसी स्त्री से शादी नहीं होती तब तक वह स्त्री उसके लिए पराई होती है। पराई स्त्री से संबंध बनाने का शास्त्रों में मना ही है। शास्त्रों में ऐसे कई उदाहरण मिलते हैं जिनके अनुसार स्त्री और पुरुष को अपनी पसंद से अपना जीवन साथी चुनने का अधिकार है। वैदिक काल में भी स्त्री और पुरुष अपनी मर्जी से संबंध बनाते थे। उदाहरण के तौर पर शकुंतला, उर्वशी, चित्रलेखा और चित्रांगदा के विवाह के पूर्व अपनी पसंद के पुरुष से संबंध बनाने की बात धार्मिक ग्रंथों में मिलती है। चार्वाक सिद्धांत के अनुसार सही गलत की परवाह किए बिना वह करना चाहिए जो हमें प्रसन्नता दे। आज के समय में भी कुछ लोग बिना विवाह के ही संबंध बना रहे हैं। धर्म ग्रंथ और नैतिकता की परवाह किए बिना प्राचीन युग में जब मनुष्यों ने समूह में रहना शुरू किया था, तब उसने महिलाओं को अपने अधिकार में लेने के लिए विवाह जैसे कड़े नियम बनाए थे। लेकिन मनुष्य कामुकता के आनंद से वंचित नहीं रहे। जब भी कोई कबीला अपने दुश्मन कबीले पर आक्रमण करके जीतता था, तो जीतने वाले कबीले के पुरुष हारने वाले कबीले की स्त्रियों से बिना शादी के ही यौन संबंध बनाते थे। राजा महाराजा भी बिना शादी किए स्त्रियों से संबंध बनाते थे। सदियों से लेकर आज भी कामुकता का सुख महत्वपूर्ण रहा है। शादी से पहले संबंध बनाने के नुकसान पर कभी ध्यान नहीं दिया गया है। कम उम्र में शारीरिक संबंध बनाने से शरीर और मस्तिष्क पर नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं। समाज में इसे पाप माना जाता है, लेकिन आज के युवा बिना किसी परवाह के शादी से पहले संबंध बनाते हैं और उसे इससे जुड़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। शादी से पहले संबंध बनाने का एक और बड़ा नुकसान है, अनचाहा गर्भ। समाज इसकी स्वीकृति नहीं देता और माता-पिता इसे स्वीकार नहीं करते हैं। दोस्तों, अगर आपको लगता है विवाह से पहले का संभोग सही है या गलत तो कमेंट ज़रूर करें।